मनुष्य जीवन की सबसे बड़ी तपस्या क्या है? सबसे बड़ा तप कौन सा है? दूसरा प्रश्न, सुख कहाँ है? तीसरा प्रश्न, मनुष्य का सबसे बड़ा रोग क्या है? और चौथा प्रश्न, सबसे बड़ा धर्म कौन सा? ये चार प्रश्न थे। चाणक्य बहुत बड़े नीतिकार हुए, जिनका नाम संपूर्ण संसार में प्रसिद्ध है। एक ही श्लोक में चाणक्य ने उत्तर दिया है, शांतुल्यम तपो नास्ति। शांति से बड़ा कोई तप नहीं। कितने लोग जंगल में जाकर भी अशांत हैं, पहाड़ों के ऊपर बैठे हैं लेकिन अशांत हैं। कितने लोग घर में अकेले हैं, कोई नहीं है, लेकिन अशांत है। कितने लोग फ्लैट में रहते हैं और फ्लाइट में उड़ते हैं, लेकिन मन अशांत है। अधिकतर लोग कहते हैं कि हमारे घर में शांति नहीं, कलह कलेश बहुत है। जीव का स्वरूप शांत स्वरूप है, सच्चिदानंद रूप है, सतचिद और आनंद है। ये आत्मा सत्य है, चेतन है और आनंद का रूप है।
आत्मा की कभी मृत्यु नहीं होती है और शरीर कभी अमर नहीं होता। शरीर और आत्मा के बीच में मन होता है। मन बहुत चंचल होता है। विद्यार्थी का मन पढ़ने में नहीं लगता, गृहस्थ का मन अपनी गृहस्थी में नहीं लगता है, बिजनेसमैन का मन अपने व्यवसाय में नहीं लग रहा है, साधु का मन साधना में नहीं लग रहा है, स्त्रियों का मन अपने घर में नहीं लग रहा है। ये भी घूमने जाना चाहती है कि कहीं घूमूं जाकर। और कितने लोग ऐसे हैं जिनका मन भारत देश में नहीं लग रहा है, सोच रहे हैं अमेरिका घूमने जाऊं, वहां शायद शांति मिल जाए। मन भी बड़ा विचित्र है। भगवान कृष्ण के साथ अर्जुन सबसे अधिक रहते हैं, लेकिन अर्जुन अपने मन से परेशान हो गए। अर्जुन एक दिन कृष्ण से कहते हैं, कृष्ण तुम मेरे साला भी हो और रिश्ते में देखता हूं तो साला के रूप में दिखाई देते हो, लेकिन युद्ध मैदान में देखता हूं तो तुम मेरे सारथी हो, और मित्र की दृष्टि से देखता हूं तो मेरे सखा हो, और भगवान के रूप में देखता हूं तो तुम पूर्ण भगवान भी हो। कृष्ण में सोलह कलाई थी, राम में चौदह कलाई थी, परशुराम में बारह कलाई थी। जिसमें जितनी अधिक कला है उतना बड़ा भगवान है। मनुष्य में भी कला होती है, जिसमें कला नहीं है वो कलह कलेश बहुत करता है। इसलिए कलाकार भी बनो।
शंकर जी के डमरू में चौसठ गुण थे। सोचिए, शिव भगवान के डमरू में चौसठ गुण है तो शिव भगवान में कितने गुण होंगे। सती जी ने प्रतिज्ञा लिया था, विवाह करूंगी तो शिव जी से करूंगी, अन्यथा कुंवारी रहेंगी। सती जी की बहनों ने पूछा था, अरे शिव के चक्कर में क्यों फंसी है, कोई और से कर ले। सती जी ने कहा, शिव भगवान विश्व वंदनीय है, जगत पूज्य है, गुणवान है, कलाकार हैं, महान हैं, विद्वान हैं, बुद्धिमान हैं, विवेकवान हैं, भक्त हैं, तपस्वी हैं, तेजस्वी हैं, इसलिए शिव को ही अपना पति बनाऊं। हर बेटी चाहती है कि मेरा पति भगवान जैसा ही हो, परंतु इसके लिए बेटियों को भी बहुत तपस्या करना पड़ेगा। तप आपके मन की कामना को पूर्ण करने में मदद करता है। शरीर का तप, मन का तप, वाणी का तप, तीन प्रकार के तप होते हैं। जहां तपस्या है फिर वहां समस्या नहीं। इसलिए व्यास गादी निवेदन करेगी, नारी को भी तप करना चाहिए, व्रत भी रहना चाहिए, उपवास भी रहना चाहिए और गम खाना चाहिए। गुणवान नारी बनो, कलाकार नारी बनो। सीता में ऐसे गुण थे, राम अयोध्या से पदयात्रा करते करते जनकपुर स्वयं जाते हैं और सीता को स्वयंवर करते हैं। यदि आप में गुण है तो राम तुमको ढूंढेंगे।
गुणवान बनो, महान बनो, बुद्धिमान बनो, विवेकवान बनो, चरित्रवान बनो और धनवान भी बनो। कलयुग में धनवान का भी महत्व ज्यादा है। आपके पास धन नहीं होगा तो आपकी शादी में भी रुकावट आ सकती है। जमीन नहीं होगी तो आपका विवाह रुक सकता है। इसलिए थोड़ी जमीन भी होना चाहिए, बिजनेस भी होना चाहिए, सर्विस भी होना चाहिए और खेती भी ठीक ठाक करना चाहिए। राम के पास में कनक भवन है और शिव जी के पास में भी सोने का भवन है। कोई भगवान गरीब नहीं है, लेकिन भगवान के भक्त क्यों गरीब हैं? भगवान कहते हैं एक बार मुंह से राम कहो और दोबारा उठकर काम करो। बैठे बैठे माला मत फेरते रहना, थोड़ा माल भी फेरो जाकर, काम भी करो। काम करते रहो, नाम जपते रहो, वक्त जीवन का यूं ही निकल जाएगा। आज प्रातः पदयात्रा में हम गए। हमारे साथ में लगभग बीस भक्त थे, पच्चीस संत थे, पैंतालीस पचास का समूह था। सुबह का समय सात बजे, ठंडी भी, चल पड़े सब लोग। आने जाने की चार किलोमीटर की पदयात्रा हुई। भक्त श्री रामचंद्र पटेल साहब ने कहा, संतरा का खेत पास में है, लास्ट दिन है, थोड़ा इधर भी चल दो। हमारे देश में संतरा नहीं होता है, लेकिन संत होता है। संत वहां का, संतरा यहां का।
हमारे संत भी इंतजार कर रहे थे, गुरु आज्ञा दे तो संतरा तरफ चलो। जो ही इशारा दिया संत लपक के पहुंचे। अब फिर संतरा के खेत के पास खड़े थे कि दूसरा आदेश मिले तो संतरा तोड़ना और खाना शुरू कर दो। रामचंद्र पटेल ने, सिद्धेश पटेल, ओम प्रकाश पटेल, पटेल परिवार के नवयुवक सभी थे। सबने कहा तोड़ो तोड़ो खाओ। मैंने भी कहा तोड़ो खाओ। कम से कम दो सौ संतरा तोड़कर खा गए। फिर मैंने सोचा मैं भी क्यों चूकूं, तो मैं भी खड़े खड़े खा लिया। ये पटेल परिवार उदार परिवार है, दानी परिवार है, भक्त परिवार है, धार्मिक परिवार है। अन्यथा कोई संतरा तो संतरा, संतरा के पेड़ की पत्ती भी छूने नहीं देगा, बहुत मुश्किल है। थैला भर तोड़कर भी लाए। और आज उज्जैन आश्रम के लिए पचास हजार की राशि का ऐलान किया कि उज्जैन में जो गुरुजी आश्रम बनाएंगे उसमें पचास हजार की राशि दूंगा। बहुत बड़ी बात है। और ये भी बताए पांच किस्तों में दूंगा, दस दस हजार की किस्त बनेगी, ताकि गुरु भी किस्त में मस्त रहे, बीच में फोन न करे किस्त आने वाली। सब स्पष्ट कर दिया। अब पांच कुंटल गेहूं। याद रखना, खेत में जो ठीक से बीज की बोनी करता है उसके खेत में फसल भी ठीक से लहलहाती है और पुनः घर अन्न से भर जाता है, अन्न से भर जाता है।
जय जय।
दान ऐसे ही है जैसे खेत में बीज बोना। दाता बनकर जियो, लोभी बनकर मत जियो।
द्विमो पुरुषो राजन स्वर्गस्य परितिष्ठता प्रभुस्य क्षमया युक्तो दरिद्रस्य प्रदान वहां। दो प्रकार के लोग स्वर्ग से भी ऊंचे स्थान प्राप्त करते हैं। एक तो वह लोग जो बलवान हैं, धनवान हैं, शक्तिशाली हैं, बुद्धिमान हैं, सब तरह से दल बल है, लेकिन गलती करने वाले कमजोर व्यक्ति को भी हंसते हंसते क्षमा कर देते हैं। ऐसे लोग स्वर्ग से ऊंचे स्थान प्राप्त करते हैं। जो सासू बहू को क्षमा कर देती है उसका घर ही स्वर्ग बन जाता है, और जो सासू एक छोटी सी बात के लिए भी क्षमा नहीं करती है तो उसका घर महाभारत युद्ध का कुरुक्षेत्र मैदान बन जाता है। क्षमा शब्द बहुत महत्वपूर्ण है। क्षमा बड़न को चाहिए, छोटन को उत्पात। जो गलती करे वो छोटा है, जो क्षमा करे वो बड़ा है, और क्षमा जो मांग ले उससे बड़ा है। क्योंकि जब तुम क्षमा मांगते हो तुम्हारा अहंकार क्षमा मांगने को मना करता है, और जब क्षमा करते हो तुम्हारी गुस्सा, क्रोध क्षमा करना नहीं चाहती है कि इसको कुछ तो फल देंगे ही, ऐसा मन में होता है। परशुराम ने राम को अपशब्द कहे थे, और कहां कहा? ससुराल में कहा, जनक के सामने कहा, जानकी के सामने कहा, सब राजा बैठे थे उनके सामने कहा, विश्वामित्र के सामने कहा, रे कहा, तू कहा, मूर्ख कहा, सब कहा। लेकिन राम मुस्कराते रहे, राम मुस्कराते रहे। लक्ष्मण को थोड़ा जोश आता था कि बूढ़ा साधु इसको उठाकर पटक दूं, क्या करूं। कितने साधु भी बहुत क्रोधी होता है। घर तो छोड़ दिया पर क्रोध नहीं छूटा, पेंट उतार दिया लेकिन गुस्सा नहीं उतरी, लंगोटा बांध दिया लेकिन कंट्रोल कुछ भी नहीं। <laughs> ऐसा फालतू साधु बन गया, पूरी साधु मंडली को पीटता रहता है। <laughs> साधु लोग हंस रहा है क्योंकि उस पर यही बीत रही है। <laughs> नहीं, मेरी मंडली में तो बहुत अनुशासन है और नियम है और प्रेम बहुत है और कोई खाली भी नहीं, सब बिजी बहुत है। साधु को सरल होना चाहिए। क्षमा रूपम तपस्वी नाम। साधु का सुंदर रूप क्षमा है। खोद खाद धरती सहे काट कूट बनराए, और कटुक बचन साधु सहे और से सहा न जाए, और से सहा न जाए। कभी कभी तुम भी बहुत कठोर सह लेते हो, उस समय तुम्हारे अंदर साधु स्वभाव जाग जाता है। कभी कभी तुम अत्यधिक संयम बरतते हो, बहुत संयम बरतते हो। आशीर्वाद, आशीर्वाद। बैठो, ठीक आपका है। एक भक्त हमारा आया है, मेरी नजर उधर नहीं थी, उनके वाइफ के आंसू आ गए कि गुरुदेव की दृष्टि मेरी तरफ कब घूमेगी। आशीर्वाद, आशीर्वाद। ठीक ठीक, जय हो। बैठो, बिठा लो। राम जो गम खा लेते हैं वे पूर्ण अवतार कहलाते हैं, और परशुराम जो क्रोध करते हैं वे अंशा अवतार कहलाते हैं। और राम के लाखों मंदिर बन जाते हैं, पूजा होती है, लेकिन परशुराम के मंदिर नहीं बनते हैं। क्रोध करने वाले छोटे हो जाते हैं। भाई।